So hey guys what's up, welcome back again to RajRomeoGaming। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि 3.4 का बैनर जो है होयोवर्स ने बता दिया है कि कौन-कौन से कैरेक्टर आने वाले हैं। तो जैसे कि फेज़ वन में जो है हमारा Alhaitham और साथ ही साथ एनिमो डीपीएस Xiao आने वाला है, और फेज़ टू में जो है हमारी पायरो डीपीएस कैरेक्टर hutao और साथ ही साथ one of the best hydro support character Yelan आने वाली है। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज्ड है कि यार मैं कौन सा कैरेक्टर पुल करूं। मुझे काफ़ी लोग स्ट्रीम पे आके बार-बार पूछ रहे हैं कि राज भाई कौन सा कैरेक्टर मुझे पुल करना चाहिए और कौन सा नहीं। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों के बा-, आप लोगों को जो है कैरेक्टर्स की थोड़ी डिटेल्स दूंगा, ज़्यादा डिटेल्स नहीं दूंगा, थोड़ा बहुत डिटेल्स दूंगा और साथ ही साथ मेरा लास्ट में जो है ओपिनियन बताऊंगा कि आपकी पहली प्रायोरिटी कौन सी होनी चाहिए, कौन से कैरेक्टर की पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। याद रखिए मैं इसमें वेपन बैनर की बिल्कुल नहीं बात करने वाला हूँ, ठीक है। सिर्फ कैरेक्टर्स, चार कैरेक्टर्स में हम लोग डिसाइड करेंगे कौन सी प्रायोरिटी ज़्यादा हो सकती है, और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन रिव्यू रहेगा कि कौन सा कैरेक्टर मेरे हिसाब से पुल करना चाहिए। अगर आपको ये सही लगता है तो आप भी पुल करना। पहले हम कैरेक्टर्स के डिटेल्स से जानकारी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा हमारे न्यू डेंड्रो डैडी Alhaitham के बारे में। ये एक डेंड्रो डीपीएस होगा, सभी को पता है। इसका main elemental skill specific main talent हो सकता है, जैसे कि मुझे लग रहा है, क्योंकि ये एक लाइट मिरर क्रिएट करता है जो कि इसके सारे अटैक को जो है ना वो डेंड्रो में ट्रांसफर कर देता है। देखा जाए तो it's very similar to Keqing, जो कि आप जो है टैप या होल्ड करके जो इसको हवा में ले जा सकते हो और प्लंज अटैक कर सकते हो, बट इसका फंक्शन काफी डिफरेंट है कचिंग से। Alhaitham का मेन डैमेज उसके प्रोजेक्ट, प्रोजेक्शन अटैक से आता है, जो कि आप देख रहे हो कुछ स्वॉर्ड ऊपर से नीचे गिर रहा है। इसमें ज़्यादातर अटैक हो सकता है। अभी तक के तो हमें अटैक दिखाया नहीं है, डैमेज दिखाया नहीं है, मैं अनुमान लगा रहा हूँ, वो तो हमें कैरेक्टर आने के बाद ही पता चलेगा ये क्या है। मैं ऊपर से रिव्यू दे रहा हूँ कि शायद इस तरीका का हो सकता है। जब आप एनिमीज को हिट करते हो उसको लाइट मिरर जो है वो एक्टिव होता है, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि वो स्टैक्स के ऊपर डिपेंड है, तो आपको थोड़े लाइट मिरर्स जो है वो थोड़े एडजस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मैक्सिमम थ्री मिरर स्टैक्स होते हैं और आपको तीनों स्टैक्स को जो है वो मेंटेन करना पड़ेगा फॉर फुल डैमेज आउटपुट के लिए, ठीक है। लेकिन जब भी आपका इसका एलिमेंटल स्किल यूज करोगे ना तो आपको दो स्टैक्स मिलेंगे, और साथ ही साथ इसका जो पैसिव कहता है वो कहता है कि आपको एक और स्टैक्स मिलेंगे जब Alhaitham जो है चार्ज अटैक करेगा, लेकिन उसका कूल डाउन जो है वो ट्वेल्व सेकेंड का होगा, तो आप चार्ज अटैक बार बार स्पैम करके जो है स्टैक जनरेट नहीं कर पाओगे, तो ये थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। तो आपको चार्ज अटैक स्पैम आप नहीं कर पाओगे। इसका एलिमेंटल बर्स्ट जो है वो जो है मिरर स्टैक्स जो है वो कंज्यूम करता है। मिरर स्टैक्स का मतलब नंबर ऑफ हिट्स इंक्रीज होगा बेस्ड ऑन कितने स्टैक्स हो रहे हैं। अगर आप जितने ज़्यादा मिरर स्टैक्स आप यूज़ करोगे उसके बर्स्ट में, उतने ज़्यादा देर तक के लिए जो है उसका बर्स्ट वर्क करेगा और एनिमीज को डैमेज देगा, ठीक है। मीन्स ज़्यादा स्टैक्स ज़्यादा बर्स्ट डैमेज। Alhaitham बर्स्ट खत्म होने के बाद भी स्टैक्स जनरेट करता है। जैसे उसका बर्स्ट, अ, मतलब ख़त्म हो जाएगा वैसे ही वो स्टैक्स जनरेट करता है। तो वो कैसे करता है, अगर आप जीरो स्टैक्स पे Alhaitham का बर्स्ट यूज़ करते हो तो आपको बर्स्ट खत्म होने के बाद तीन स्टैक्स मिलेंगे। अगर आप एक पे करते हो तो आपको दो पे दो स्टैक्स मिलेंगे। अगर आप दो पे करते हो तो आपको एक स्टैक्स मिलेंगे, और जैसे कि मैंने कहा आप जीरो पे करते हो तो आपको तीन स्टैक्स मिलेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीका का इसका प्ले स्टाइल है, बट ये अभी भी आधा अधूरा है। आपको पता है अभी भी Alhaitham आने का है, तो ये थोड़ा बहुत गेम प्ले इसके बारे में बताया गया है होयोवर्स ने, तो वो मैंने आपको बता दिया है। तो या इसको आप देख सकते हो, इसका गेम प्ले थोड़ा सिंपल है। आप एक देखा जाए तो इसका मेन पूरा जो डैमेज आ रहा है वो प्रोजेक्शन से आ रहा है। अब तो आने के बाद ही हमें पता चलेगा इसके डिटेल में कि ये कैसा कैरेक्टर होगा। नेक्स्ट में अगर बात करूँ Xiao की, तो Xiao आपको पता है एक एनिमो डीपीएस कैरेक्टर है, one of the best Anemo DPS है अब तक के, जो कभी नहीं आया है। और स्पेशली हम इसे यूज़ करते हैं मल्टीपल ग्रुप के लिए, क्योंकि एक एओई डैमेज पैदा करता है जो कि एनिमीज को हार्ड हिट देता है। लेकिन ये एक हाइपर कैरी कैरेक्टर है, ये ओनली डीपीएस कैरेक्टर नहीं है, क्योंकि इसमें attack, crit rate, high crit rate और क्रिट डैमेज आपको मेंटेन करना पड़ता है, जिससे आपको एक डबल एनिमो की ज़रूरत पड़ती है ताकि एनर्जी रिचार्ज जो है वो Xiao को मेंटेन रख सके। तो अभी फरूजन आई है, फरूजन काफ़ी अच्छी कैरेक्टर है। आप पता है अगर आपके पास फरूजन सी सिक्स है तो आपका Xiao काफ़ी बढ़िया बन जाता है। अगर फरूजन आपके पास सी जीरो भी है मेरी तरह तो भी आप Xiao का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मैंने खुद मेरे लाइव स्ट्रीम में डैमेज स्टेट्स किया है। तो जहाँ मेरी Hu Tao, मेरा Xiao जो है सुक्रोज के साथ एटी के के तक के डैमेज दे देता था, वहाँ मेरा फरूजन सी जीरो के साथ जो है नाइन्टी नाइन के तक के पहुंच जा रहा है। तो यह काफ़ी डिफरेंस हो जाता है। और Xiao का प्ले स्टाइल काफ़ी अच्छा है, लेकिन आपको हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा Xiao के साथ यूज़ करने के लिए आपको स्टार्टिंग में एक हीलर की ज़रूरत रहती है, क्योंकि आप जब भी इसका बर्स्ट यूज़ करते हो तो ये जो है एचपी कंज्यूम करता है, एचपी जो है वो डिक्रीज होती है इसकी धीरे धीरे, तो आपको हीलर की ज़रूरत पड़ती है। और कभी कभी Xiao जो है वो वन शॉट भी हो जाता है, तो आपको एक शील्डर की भी डिसेंट ज़रूरत पड़ेगी स्टार्टिंग में। अगर आप डॉच वॉच करना जानते हो तो शायद तक के शील्ड की ज़रूरत ना भी पड़े, किसी किसी प्रो प्लेयर को नहीं पड़ती है ज़रूरत। कोई कमेंट करके अभी बोलेगा कि शायद भाई हम तो प्रो है, हमको तो ज़रूरत नहीं पड़ती है, बट मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिस जिसको ज़रूरत पड़ती है, जो ज़्यादा प्रो नहीं है उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आती है हमारी Hu Tao. Hu Tao one of the best DPS character है इन पायरो। पायरो में सबसे बेटर है और इसका यूनिक स्टाइल है। आप लोगों को पता है मेरे पास तीनों कैरेक्टर्स है और मैंने तीनों कैरेक्टर्स के साथ बहुत देर तक के खेला है, रोज मैं शोकेस करता हूँ लाइव स्ट्रीम में। तो Hu Tao एक ऐसी कैरेक्टर है जो कि कंटिन्यूसली जो है आपको एलिमेंटल मास्टरी अगर आप उसमें देते हो तो आपको कंटिन्यूसली हाई डैमेज देती है। और इसका सबसे बेस्ट डैमेज आपको मिलता है इसके चार्ज अटैक से। चार्ज अटैक अगर आप इसका यूज़ करते हो तो बहुत ही अच्छा चार्ज अटैक आपको इसको देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, एक यूज़ है इसका, चार्ज अटैक आप अगर आप यूज़ करते हो तो ये बहुत ज़्यादा स्टेमिना कंज्यूम करती है। लेकिन उसका तोड़ एक ही है, आप इसका अगर एनिमेशन कैंसिल करते हो, लाइक जंप कैंसिल अगर आप इसमें सीख जाते हो तो ये सबसे बेटर होता है। लेकिन जंप कैंसिल मोबाइल वालों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है, ऐसा मोबाइल वाले कहते हैं। मैंने तो मोबाइल में ज़्यादा खेला नहीं, बट या अगर आपके पास सी वन होता हो जाती है तो वो भी आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि अगर आप सी वन कर लेते हो तो आपको जंप कैंसिल से बेटर आपका डैश कैंसिल अगर आप यूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास सी वन है तो मोबाइल प्लेयर्स के लिए शायद थोड़ा बहुत ईजी हो सकता है। बट यही डिफरेंट है हुताओ के लिए, बस यही प्रॉब्लम है कि अगर आपके पास सी वन नहीं है तो थोड़ी बहुत दिक्कत होती है। लेकिन सी जीरो पे भी हुताओ बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। मैं हुताओ यूज़ कर रहा हूँ, आप इसे F two P as an F two P भी यूज़ कर सकते हो, ड्रैगन्स बेन या फिर ब्लैक लीफ लगा के भी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो हमारी सबसे ज़बरदस्त कैरेक्टर येलन के बारे में, तो स्टार्टिंग में जब येलन आई थी लोगों ने कहा था कि ये एक शिंचू की डुप्लीकेट है, क्योंकि इसका प्ले स्टाइल काफ़ी हद तक की जो है वो शिंचू के साथ मिलता है। जैसे अभी Alhaitham को लोग कचिंग का डुप्लीकेट कह रहे हैं, Xiao का डुप्लीकेट शाइनो कह रहे हैं, तो ऐसे इसका भी किए थे। लेकिन जहाँ तक के देखा जाए तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी बेटर कैरेक्टर है, क्योंकि इसका जो बर्स्ट डैमेज है वो काफ़ी अच्छा है, टेन के ट्वेल्व के तक एज एन एफ टू पी चले जाता है। और साथ ही साथ इसका जो बर्स्ट मतलब जिसका इसका जो एलिमेंटल स्किल है वो भी अगर आप ई एम दे देते हो तो काफ़ी अच्छा आपको डैमेज इसमें प्रोवाइड मिलता है। और रही बात डबल हाइड्रो की, लोग जिसको शिंचू बोल रहे थे, मतलब जिसको शिंचू की उपाधि दे रहे थे, डबल शिंचू मतलब फाइव स्टार शिंचू कह रहे थे, वो अभी शिंचू के साथ ही मिलकर ना बहुत ही ज़्यादा ब्रोकन हो जाती है। अगर आपके पास हुताओ है, डबल हाइड्रो, कोई भी अगर ऐसा कैरेक्टर है जो एचपी से स्केल करता है, आप शिंचू और येलन को साथ में यूज़ करके जो है ना आप उसे एक ब्रोकन कैरेक्टर बना सकते हो। तो येलन काफ़ी अच्छी है, इसका कूल डाउन भी बहुत कम होता है और जल्दी जल्दी बर्स्ट आता है। सबसे बढ़िया आप एफ टू पे में भी इसे बना सकते हो, इसको इजी टू बिल्ड है, फोर पीस एम्बलम लगा दो तो ये बेस्ट हो जाती है। ओवरऑल हम बात करते हैं अभी हमारे सबसे बेस्ट मेन पार्ट की कि हमें कौन सा पुल करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है गाइस, मेरे हिसाब से अगर आपको किसी को पुल करना चाहिए, पहला मेरे पास तीनों कैरेक्टर है, चौथा नहीं है, चौथा भी नया आने वाला है, तो मेरे पास तीनों कैरेक्टर है। उस हिसाब से मैं कहूँ कि आप सबसे पहली प्रायोरिटी है येलन की। येलन इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोगों को पता है सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला अगर इस टाइम पे एबिस में कोई कैरेक्टर है वो है इन तीनों में से जो है वो येलन। येलन क्योंकि काफ़ी यूज़ होती है, ऑफ फील्ड में काफ़ी ज़्यादा काम आती है, कोई भी कैरेक्टर के साथ काम आती है। अगर आपके पास काफ़ी सारे डीपीएस कैरेक्टर है, आपके पास मिनिमम दो या तीन डीपीएस कैरेक्टर है, आपको ज़रूरत नहीं है ज़्यादा डीपीएस की, आप सपोर्ट को पहले बिल्ड करो। तो अगर आपके पास डीपीएस है ऑलरेडी काफ़ी सारे, तो आप प्लीज़ येलन के साथ जा सकते हो। नेक्स्ट पे आती है हुताओ। हुताओ इसलिए क्योंकि ये एक डीपीएस कैरेक्टर है और बहुत ही ज़बरदस्त कैरेक्टर है। पायरो में अगर आपके पास पायरो में योमिया नहीं है या कोई भी कैरेक्टर नहीं है तो फिर आप इसे ज़रूर ले सकते हो। बस आपको सीखना पड़ेगा इसका जंप कैंसिल करना। अगर आपके पास हुताओ सी ज़ीरो है तो आप इसे पुल कर सकते हो। अगर आपके पास ऑलरेडी हुताओ है और स्टाफ ऑफ होमा है, होमा स्टाफ ऑफ होमा के साथ हुताओ काफ़ी ओपी हो जाती है, है तो आप सी वन के लिए भी जा सकते हो, जो कि काफ़ी हमारे जैसे इंडिया में एफ टू पी प्लेयर्स ज़्यादा है तो वो काफ़ी डिफिकल्टी होती है, बट फिर भी हुताओ जो है वो काफ़ी बेस्ट कैरेक्टर है। सेकंड अगर मैं बात करूँ तो सेकंड मैं इसमें रखूँगा शाओ को, थर्ड सॉरी थर्ड मैं शाओ को रखूँगा because Xiao एनिमो डीपीएस है, कैरेक्टर है, लेकिन इसको जो है ज़रूरत पड़ती है एक टीम की, एक टीम की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इसे जो है एक हीलर की ज़रूरत पड़ेगी, एक आ, मतलब एक शील्डर की भी ज़रूरत पड़ती है और साथ ही साथ एक एनिमो कैरेक्टर की भी ज़रूरत पड़ती है ताकि इसका बर्स्ट हमेशा आते रहे। तो इन सब दिशाओं के वजह से मैंने इसको थर्ड में रखा है, हुताओ से पहले ऊपर रखा हो। अब यहाँ पर कोई शाओ वेन वाले बिल्कुल कमेंट ना करे कि भैया ये कैसा बोल दिया तुमने, ठीक है, इट्स माय ओपिनियन, ठीक है, आपका ओपिनियन जो भी है आप कमेंट में लिख सकते हैं, लेकिन हेट बिल्कुल नहीं फैलाना है, ठीक है। नेक्स्ट Alhaitham के बारे में इसलिए क्योंकि Alhaitham एक न्यू कैरेक्टर है, आई होप कि वो काफ़ी अच्छा हो, ठीक है, न्यू कैरेक्टर है इसलिए मैं इसको इन इन लोगों से आगे नहीं रख सकता, ठीक है, मेन रीज़न यही है। बट जहाँ तक कि मुझे इसका प्ले स्टाइल वगैरह देख के लग रहा है कि ये काफ़ी ऑसम कैरेक्टर होने वाला है, ठीक है, फन टू प्ले होने वाला है, मज़ा आने वाला है इसके साथ, और स्टैक्स मैनेज करने पड़ेंगे आपको, तो या इट्स बेटर टू चूज। तो आप अभी डिसाइड कर सकते हो, मैंने अपनी बता दिया अपनी राय कि कौन सा क्या है। और रही बात सबसे बेस्ट एफ टू पी के बारे में, और सबसे मेन बात कि अगर आपके पास डीपीएस है तो आप येलन के लिए जाइए, अगर आपको डीपीएस की नीड है तो आप डीपीएस के लिए जाइए। अगर आपके पास हुताओ नहीं है, आपके पास पायरो कैरेक्टर नहीं है, आपके पास लेस डीपीएस कैरेक्टर है, तो आप ऑब्वियसली हुताओ के लिए जाइए। अगर आपके पास एनिमो कैरेक्टर की ज़रूरत है, आपके पास बैनेट है, आपके पास एक शील्डर है, आपके पास एक हीलर है, आपके पास एक हाइपर कैरी के लिए एक एनिमो कैरेक्टर है, तो या ऑब्वियसली आप शाओ के लिए जा सकते हो। तो गाइस यही था मेरा रिव्यू। सो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा and this is my personal opinion. मैं चार बार कह चुका हूँ, ठीक है, कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। सो, अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आप लोगों को लाइव स्ट्रीम पे।